हाय दोस्तों, आज मैं आपके साथ कॉफ़ी की natural डाई शेयर करने जा रही हूँ। कॉफ़ी जो कि हर घर में ईजिली अवेलेबल होता है। कॉफ़ी जिसमें कि कैफीन की मात्रा ज़्यादा होती है, जो कि आपके हेयर को डार्क एंड कलर प्रोवाइड करती है। दो चम्मच आपको यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर लेना है। मैंने यहाँ पे शैशे का यूज़ किया है। आप टू टेबल स्पून यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर ऐड करेंगे। कॉफ़ी में कैफीन जो होता है वो आपके बालों को सिर्फ डार्क एंड कलर नहीं देता, बल्कि आपके बालों में बनने वाले मेलानिन पिगमेंट को भी बढ़ाता है और ये आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाती है, बालों को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है, आपके स्कैल्प को, रूट को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करती है डार्क एंड Black कलर देने के लिए। हेयर के लिए कॉफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। कॉफ़ी की डाई या फिर आप किसी भी हेयर प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आप कॉफ़ी ज़रूर पाएंगे, बिकॉज़ कॉफ़ी आपके बालों को बहुत तेज़ी से सफ़ेद से काला बनाती है, बालों को मजबूत करती है। कॉफ़ी आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट भी करती है, जिससे कि बाल तेज़ी से बढ़ते हैं और मजबूत होते हैं। दो चम्मच कॉफ़ी ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे फ्रेश लेमन जूस ऐड करना है, यानी कि नींबू का रस। नींबू जो कि एक सिट्रस फ्रूट है, इसमें विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। इसके अलावा इसमें विटामिन ई, मैग्नीशियम और आयरन भी पाया जाता है, जो कि आपके स्कैल्प में अगर बहुत ज़्यादा स्वेट की प्रॉब्लम है, पसीना बहुत आता है, स्मेल बहुत ज़्यादा होती है, डैंड्रफ है, रूसी है, खुजली है, या फिर बालों में बराबर आपकी इचिंग होती रहती है, उसके लिए भी लेमन बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इसके अलावा ये आपके सफ़ेद बालों को नेचुरली प्राकृतिक तौर पे काला बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो आपको यहाँ पे दो चम्मच लेमन जूस लेना है। इससे ज़्यादा आपको लेमन जूस ऐड नहीं करना है, बिकॉज अगर आप इससे ज़्यादा ऐड करती हैं तो ये आपकी स्किन में सेंसिटिविटी को बढ़ा सकता है। तो मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा और आपको यहाँ पे फ्रेश लेमन जूस ही ऐड करना है। इसके साथ आपको यहाँ पे ऐड करना है coconut Oil, या फिर आप यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल या ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। ऑयल ऐड करने से हमारे जो बाल हैं इनमें मॉइस्चर की कमी नहीं होती है और साथ ही ऑयल हमारे बालों को सॉफ्ट सिल्की बनाता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि नारियल का तेल तो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। लाइट वेटेड होने के साथ साथ इनमें विटामिन ई की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और ये बालों को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और जल्दी से बालों को हेल्दी बनाने में हेल्प करता है। इसके साथ आपको यहाँ पे आधा चम्मच लेना है जटामासी पाउडर, जो कि रिकमेंड किया जाता है प्रीमेच्योर ग्रे हेयर के लिए। अगर आपके बाल अर्ली एज में, अर्ली एज का मतलब है अगर आप 25 इयर्स के हैं और उस एज में या उसके पहले एज में आपके बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको इस पाउडर का, इस हर्ब का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। आधा चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है जटामासी पाउडर और इन्हें भी आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है। और बिल्कुल किसी भी लम्स नहीं होना चाहिए, मतलब विदाउट लम्स के आपको इन्हें अच्छे से एक डाई की कंसिस्टेंसी में लाना है। जो भी चीज़ें इनमें ऐड की गई हैं वो नेचुरल है 100%। ईज़िली सबके घर में ये चीज़ें रहती ही हैं और किसी मेडिसिन से भी कम नहीं है ये बालों के लिए। आपको इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं रखनी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिक्विड रखेंगे तो बालों में ये स्टे नहीं करेगी और बहुत ज़्यादा थिक रहेगा तो ये बालों में लगेगी नहीं। तो कंसिस्टेंसी ऐसी रखिए ताकि बालों में ईजिली ये लग सके। मेल एंड फीमेल कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बच्चों के लिए भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इसे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है बिकॉज ये 100% नेचुरल है। आपको इसे अपने साफ सुथरे धुले हुए बालों में अच्छे से अप्लाई करना है। दो घंटे के लिए बालों में लगा करके छोड़ें एंड इसके बाद पहले नॉर्मल वॉश करें, देन शैम्पू अप्लाई करें अपने बालों में। हफ्ते में इसे आपको एक बार इस्तेमाल करना है, पंद्रह दिन में दो बार इस्तेमाल करना है और महीने में चार बार इस्तेमाल करना है। इस तरीके से इस नेचुरल कॉफ़ी की डाई को आप घर में बना करके अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है। नेचुरल चीज़ों को आप कभी भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपने बालों के ऊपर। ये कोई भी हार्म नहीं पहुंचाती हैं, किसी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट आपके बालों में देखने को नहीं मिलेगा। बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं, लड़के लड़कियां, औरत आदमी सभी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये 100% नेचुरल है। सो आशा करती हूँ आज की रेमेडी आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा एंड royal Ruchi channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर नुस्खे के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।